क्या आपको संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है? बहुत परेशान हैं। सोमवार में किसी भी दिन सुबह जल्दी उठकर नहाने के बाद भगवान शिव का पूजन करें। इसके बाद आटे के 11 शिवलिंग बनाएं। हर शिवलिंग का शिव महिमन स्तोत्र का से जल अभिषेक करें। 11 बार जल अभिषेक करें। ये प्रयोग लगातार 21 दिन तक करें। आपकी आपकी बेबी की और आपकी दोनों की रक्षा होगी। साथ ही साथ गर्भ गौरी रुद्राक्ष को भी धारण करें। इसके लिए शुभ दिन का मुहूर्त देखकर धारण करें, लेकिन डॉक्टर को ज़रूर दिखाते रहें। दूसरे महा उपाय की बात करते हैं। क्या पैसे की तंगी आपको लगातार परेशान करती है? दूर करना चाहते हैं? मंडे में किसी भी दिन घर में पारद शिवलिंग की स्थापना करें और विधि से पूजन करें। इसके बाद जो मंत्र बताने जा रहे हैं उसका 108 बार जाप करें। ऐंग ह्रीम श्रीम ओम नमः शिवाय, श्रीम ह्रीम ऐंग। हर मंत्र के साथ बिलपत्र पारद शिवलिंग पर चढ़ाएं। बिलपत्र के तीनों दलों पर लाल चंदन में ऐंग, ह्रीम और श्रीम लिखें। अंतिम 108वें जो 108 बिलपत्र होगा उसको शिवलिंग पर चढ़ाने के बाद निकाल लें और अपने पूजा की जगह पर रखें और डेली उसकी पूजा करें। माना जाता है ऐसा करने से इंसान की आमदनी में इजाफा होता है। सोमवार के तीसरे महा उपाय की बात करने का वक्त आ गया है। क्या आपको मन की शांति नहीं है, मिल नहीं रही है, परेशान है? सोमवार में रोज सुबह जल्दी उठकर नहाने के बाद पास के एक शिव मंदिर जाएं, भगवान शिव का जल से अभिषेक करें, उन्हें काले तिल अर्पण करें। इसके बाद मंदिर में कुछ देर बैठकर मनी मन ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। इसके बाद मन को शांति मिलेगी। आज का चौथा महा उपाय जानिए। क्या आपको धन नहीं मिल रहा? बहुत कोशिश करने के बाद भी जेब खाली है? सोमवार में किसी नदी या तालाब जाकर आटे की गोलियां मछलियों को खिलाएं। जब तक ये काम करें मन ही मन भगवान शिव का ध्यान करते रहें। ये धन प्राप्ति का बहुत ही सरल उपाय है। आपको पांचवा महा उपाय बता देती हूँ। क्या बीमारी ठीक होने का नाम ही नहीं ले रही है? सोमवार को पानी में दूध और काले तिल डालकर शिवलिंग का अभिषेक करें। अभिषेक के लिए तांबे के बर्तन को छोड़कर किसी दूसरे मेटल के बर्तन का उपयोग करें। अभिषेक करते समय ओम जू सह मंत्र का जाप करते रहें। इसके बाद भगवान शिव से बीमारी की मुक्ति दिलाने की प्रार्थना कीजिए। हर सोमवार को रात में सवा नौ बजे के बाद गाय के सवा पाव कच्चे दूध को शिवलिंग से अभिषेक करें। संकल्प करें। इस उपाय से बीमारी ठीक होने में लाभ मिलता है, लेकिन प्लीज डॉक्टर का इलाज कराते रहें।